आवाज़ की प्रॉब्लम क्या सॉर्ट आउट हो गई? आवाज़ जा रही है आप सबको? कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे सर आवाज़ नहीं जा रही, अभी आवाज़ सही जा रही? चलिए <coughs> तो एसिडिक एंजाइम्स पाई जाती है, अम्लीय एंजाइम पाई जाती है जिनका पीएच दोस्तों एक से कम होता है। तो मैंने आपको बताया कि कभी कभी देखिए लाइसोसोम को हमेशा डेड सेल चाहिए, अगर आप इसको डेड सेल नहीं देंगे तो ये अपने एंजाइम से अपने ही सेल को दोस्तों क्या कर लेती है, डाइजेस्ट कर लेती है, इस वजह से इसकी मौत हो जाती है, इस वजह से इसको बोला जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। गुणसूत्र की खोज किसने की? वाल्डेयर ने, स्ट्रासबर्गर ने, हाफमिस्टर से, फ्लेमिंग ने? जल्दी से बताना है। <clears throat> गुणसूत्र क्या होते हैं? गुणसूत्र, तबीयत बढ़िया है बाबू, तबीयत ठीक है। <clears throat> गुणसूत्र की खोज किसने की? क्रोमोसोम क्या होता है? तो क्रोमोसोम है क्या पहले तो आपको ये बताना चाहिए। गुणसूत्र क्या है? देखिए गुणसूत्र जो होता है ना, ये हमारा दोस्तों एक तरीके से आनुवंशिक पदार्थ है। <clears throat> क्या है दोस्तों? जेनेटिक मटेरियल है, आनुवंशिक पदार्थ होता है। अब आनुवंशिक पदार्थ क्या होते हैं? आनुवंशिक पदार्थ हमें अपने माता पिता से मिलते हैं, जो कहीं ना कहीं लक्षणों को, संकेतों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ले जाने का काम करते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि गुणसूत्र की खोज किसने की? जल्दी से जवाब दीजिए, फटाफट जवाब आया। आईसी राज, शशि वर्मा, सुमित अवाना, रोहित, कीर्ति, सबका जवाब आ रहा है A B B B B B A. तो वाल्डेयर, स्ट्रासबर्गर, हाफमिस्टर या फ्लेमिंग। तो देखिए फ्लेमिंग साहब का जो नाम बता रहे हैं दोस्तों आप लोग, तो फ्लेमिंग साहब ने सबसे पहले एंटीबायोटिक को खोजा था, हमेशा ध्यान रखना। फ्लेमिंग साहब ने दोस्तों किसकी खोज की थी? तो एंटीबायोटिक की खोज की थी। हमने पूछा गुणसूत्र की खोज किसने की, तो देखिए सीधा सा दोस्तों मतलब गुणसूत्र की खोज किसने की, अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो देखिए फ्लेमिंग ने, काफी सारे लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं कि फ्लेमिंग ने तो सिर्फ और सिर्फ एंटीबायोटिक की खोज की थी, वो भी कौन सा, तो पेनिसिलिन। लेकिन याद रखना एंटीबायोटिक पेनिसिलिन के अलावा, हालांकि पेनिसिलिन एक पेनिसिलियम नोटेटम नामक फंजाई से निकलती है, सबसे पहली एंटीबायोटिक यही थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसको खोजा था। लेकिन इसके अलावा गुणसूत्र का नाम भी सबसे पहले दोस्तों किसने दिया था, तो फ्लेमिंग ने ही दिया था। इस बात को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य के प्रति 100 ml रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है? जल्दी से जवाब देना है फटाफट। ऑप्शन देख लीजिए, 5 से 11 ग्राम, 25 से 30 ग्राम, 17 से 20 ग्राम या 12 से 16 ग्राम। एक स्वस्थ मनुष्य के जो ब्लड में पाँच से छः लीटर ब्लड पाया जाता है, तो हमने पूछा सिर्फ और सिर्फ 100 ml blood में कितने ग्राम हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाएगी, यह जवाब आपको देना है, जल्दी से बताना है, फटाफट बताइए भाई। तो एक स्वस्थ मनुष्य के प्रति ml, सबसे पहली बात तो आप याद रखिएगा कि मैंने जो आपको पढ़ाया है कि 100 ml रक्त में सबका जवाब आ रहा है ए बी बी, कुछ लोग डी भी दे रहे हैं, काफी सारे लोग का सी भी है। देखिए सौ एम एल रक्त में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन यहाँ पे पंद्रह ग्राम ऑप्शन में नहीं है, ध्यान से देखो। अच्छा, हीमोग्लोबिन करती क्या, ऑक्सीजन को कैरी करती है, और ये पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन प्रोटीन कितने एमएल ऑक्सीजन को कैरी करेंगे, बीस एमएल ऑक्सीजन को कैरी करती है, याद रखना। ये भी मैंने आपको बताया, क्या बताया मैंने आपको कि हंड्रेड एमएल रक्त में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है जो बीस एमएल ऑक्सीजन को कैरी करती है। तो अगर पूछा जाए कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन प्रोटीन कितने ऑक्सीजन को कैरी करेगी तो क्या जवाब देंगे, जरा बताते रहिए। फिलहाल इसका बारह पंद्रह ग्राम अगर एक्चुअल है तो पंद्रह किसका मीन है देखिए जरा, तो ऑप्शन डी। तो कभी कभी ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं तो ऑप्शन डिपेंडेंट आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है ना। हीमोग्लोबिन एक प्रकार की कैसी प्रोटीन है दोस्तों, तो एक क्रोमोप्रोटीन है, या आप कह सकते हैं कंजुगेटेड प्रोटीन है, जिसमें कि आयरन भी है और प्रोटीन भी है, ठीक है। कैसे, तो देख लीजिए, हीम का मतलब होता है आयरन और रेड कलर यही देता है, याद रखना। रेड कलर देने का काम इसी का, ग्लोबिन is a protein जो ऑक्सीजन को कैरी करती है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन सा वर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष घोषित किया गया था, किसके द्वारा किया जाएगा, यूनाइटेड नेशन के द्वारा किया जाएगा भाई। चलिए ऑप्शन है आपके पास दो हज़ार दो, दो हज़ार दस, दो हज़ार सोलह या उन्नीस सौ बहत्तर। फटाफट जवाब देना है, फटाफट बताइए भाई, क्या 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 जवाब हो जाएगा। हम्म कौन सा वर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष घोषित किया, तो ध्यान रखिएगा ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा दोस्तों यह दिया गया था। और संयुक्त राष्ट्र संघ ने इसे एक तरीके से दो हज़ार दस वह वर्ष था जिसे अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष घोषित किया था। और याद रखना जैव विविधता दिवस जो मनाते हैं हम लोग वो कब मनाते हैं दोस्तों, तो ट्वेंटी सेकेंड मई को मनाते हैं। बाईस मई को हम लोग जैव विविधता दिवस या आप कह सकते हैं बायोडाइवर्सिटी डे, ठीक है, इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे अगर पूछा जाए अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो बाईस मई को मनाया जाता है, ठीक है ना। इस बात को हमेशा ध्यान रखना। और दो हज़ार दस को जैव विविधता दिवस भी घोषित किया गया था। उन्नीस सौ बहत्तर में सबसे पहला स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था, याद रखना स्टॉकहोम, ये वर्ष आपको याद रखना है। पर्यावरण का सबसे पहला बैठक पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को स्टॉकहोम में हुआ था, इसीलिए पाँच जून को हम लोग पर्यावरण दिवस के रूप में भी दोस्तों मनाते हैं। क्लियर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन सा जैव आवर्धन के प्रदूषक है? पारा, पॉलीक्लोरोनेटेड बाइफिनाइल, पीसीबी, आर्सेनिक या उपर्युक्त सभी। कह रहा है इनमें से कौन सा जैव आवर्धन के प्रदूषक है। जैव आवर्धन का मतलब समझिएगा, जैव आवर्धन का मतलब होता है दोस्तों बायोमैग्निफिकेशन, या आप कह सकते हैं बायोमैग्निफाइड पॉइजन, इनमें से कौन सा है?
अच्छा, बायो मैग्नीफाइड जैव आवर्धन विष का मतलब समझिए। जैव आवर्धन प्रदूषक का मतलब क्या था, पॉल्यूटेंट का मतलब क्या होता है? ऐसे पॉल्यूटेंट जो निचले स्तर से ऊपरी स्तर जाने पर अपने कंसंट्रेशन में वृद्धि करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं बायो मैग्नीफाइड प्रोडक्ट। क्लियर है? जैसे गिद्धों का विलुप्तीकरण अगर हम बात करें तो वल्चर्स क्या हो गए, विलुप्त हो गए। 2006 से फिर से इनके ऊपर काम किया गया, हरियाणा के पिंजौर से गिद्ध पुनरीक्षण योजना बनाई गई, है ना। तो कहने का मतलब है कि गिद्ध कैसे विलुप्त हुए, तो आपको पता है कि डिक्लोफेनाक वगैरह इंजेक्शन दिया जाता था, डीडीटी वगैरह का छिड़काव किया जाता था पहले मच्छरों को कंट्रोल करने के लिए, मवेशियों को इंजेक्शन दिया जाता था डिक्लोफेनाक। सबका जवाब आ रहा है, बहुत बढ़िया, देख रहा हूँ मैं। हाँ, सोना बाबू बहुत चल रहा है। चलिए, तो कहने का मतलब सीधा सा है कि जैसे डीडीटी थी तो डीडीटी पानी में गया, पानी से एल्गी में गया, एल्गी से प्रोटोजोआ में गया, प्रोटोजोआ से छोटी मछली, छोटी मछली से बड़ी मछली, और बड़ी मछलियाँ मर गई तो उसको खाया गिद्धों ने। तो सबसे अधिक मात्रा में डीडीटी जमा हुआ किसके अंदर, गिद्धों के अंदर। तो गिद्धों के जो अंडे थे वो पतले पड़ गए और उनके जो बच्चे थे उनकी मौत होने लगी, इस वजह से गिद्ध हो गए विलुप्त। तो कहने का मतलब दोस्तों सीधा सा है भैया कि पारा हो चाहे पीसीबी हो चाहे आर्सेनिक हो, ये सब निचले स्तर से ऊपर की ओर जब बढ़ते हैं ना, ऊपर की फूड चेन में जाते हैं, तो इनका कंसंट्रेशन लगातार बढ़ता रहता है। अगर यहाँ पे 10 मिलीग्राम था तो यहाँ पे 100, यहाँ पे 1000, 1500, 1800, ऐसे धीरे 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 इनके प्रदूषक में कंसंट्रेशन में वृद्धि होती रहती है। इस वजह से इसको बायो मैग्निफिकेशन नाम दिया गया। तो सही जवाब दोस्तों जिसका भी डी है वो सब लाइक करें फटाफट, डी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या है और इसका जवाब दीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, फ्लोराइड प्रदूषण से मुख्यतः क्या प्रभावित होता है, जल्दी से बताना है। तो दोस्तों फ्लोराइड प्रदूषण से क्या प्रभावित होगा, क्वेश्चन है आपके पास, मस्तिष्क, हृदय, दांत या गुर्दे, बताइए फटाफट। देखिए फ्लोराइड पानी से मिलता है, खासकर जो फ्लोराइड कंसंट्रेशन आपके अंदर दोस्तों पहुंच रहा है वो वाटर से जाता है, पानी से ही जाता है। ठीक है, अगर आपके पानी में फ्लोराइड की अधिकता है तो आपको एक बीमारी हो जाएगी जिसका नाम है फ्लोरोसिस। क्या नाम है बाबू? तो फ्लोरोसिस नामक बीमारी आपको होती है। अब फ्लोरोसिस का मतलब समझिए, फ्लोरोसिस का मतलब होता है दांतों का चितकबरा होना या दांतों का पीलापन। चितकबरा मतलब समझते हैं ना, मतलब स्पॉट्स पड़ जाते हैं आपके दांतों में, डिस्कलरेशन हो जाता है आपके दांतों में, उसी को हम बोलते हैं डिस्कलरेशन या फ्लोरोसिस। फ्लोरोसिस में दांत जो होते हैं वो कट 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 करने की आवाज़ भी आने लगती है, उसमें कमज़ोर पड़ जाते हैं, क्योंकि फ्लोराइड एक इंपॉर्टेंट मिनरल है आपके दांतों के लिए, हड्डियों के लिए, माइक्रो अमाउंट में चाहिए, ज़्यादा होगा तो फ्लोरोसिस हो जाएगा। तो ये ज़्यादातर प्रभावित करता है किसको दोस्तों, दांतों को।
अब मरकरी अगर गई आपके अंदर, पारा आपके अंदर गया, तो मरकरी या पारा दोस्तों प्रभावित करता है गुर्दे को। हृदय को प्रभावित करने वाले बहुत सारी चीज़ें, स्मोकिंग है, अल्कोहल है, ये सब हार्ट को प्रभावित करता है। सोडियम रिच फूड है, मस्तिष्क को भी बहुत सारी चीज़ें प्रभावित करती हैं, जैसे मरकरी हो गया, आ, इसके अलावा आपका लेड हो गया, है ना, पीबी, लेड, ये सब भी आपके ब्रेन को डिसलेक्सिया वगैरह रोग भी फैलाने का काम करता है। चलिए क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में जैव विविधता की तेजी से हो रहे नुकसान का मुख्य कारण क्या है? जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण, अत्यधिक दोहन या प्राकृतिक आपदा है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से जवाब दीजिए। एक लड़का पूछ रहा है सर पेसमेकर क्यों लगाते हैं? पेसमेकर लगाने का काम बाबू हार्ट बीट को मेंटेन करना होता है। पेसमेकर तभी लगता है जब पेसमेकर खराब हो जाए, ठीक है। बताइए फटाफट जल्दी से, वर्तमान में जैव विविधता के तेजी से हो रहे नुकसान का मुख्य कारण क्या है? जल्दी से बताइए। पहला ऑप्शन है जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज, दूसरा है पॉल्यूशन, तीसरा है एक्स्ट्रा एक्सप्लॉयटेशन और चौथा है नेचुरल डिजास्टर या प्राकृतिक आपदाएं। तो देखिए जिस तरीके से दोस्तों आज पॉपुलेशन के बारे में अगर हम बात करें, जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। हालांकि इसमें जनसंख्या अगर दिया होता ना, जनसंख्या नहीं दिया हुआ है, तो जनसंख्या होता तो सबसे बिगेस्ट कॉज आज पूरे जलवायु परिवर्तन का, पूरे वर्तमान में सब चीज़ों के खराब होने का सबसे मेन रीज़न है पॉपुलेशन। और देखना है भारत पहले नंबर पे आ गया, चाइना को भी हम पीछे छोड़, भारत वालों को कोई काम ही नहीं है, जनसंख्या बढ़ा रहे हैं सिर्फ। सोचिए हम दो हमारे बीस, वो वाला सिस्टम चल रहा है यहाँ, है ना। तो कहने का मतलब जनसंख्या बढ़ेगी तो हर एक चीज़ बढ़ेगी भाई। डिफॉरेस्टेशन करना पड़ेगा, मकान बनाने पड़ेंगे, इमारत बनानी पड़ेगी, खाना भी तो ज़्यादा चाहिए। अभी एक गड्डी पालक में काम चल जाता था दो लोग का, अब दस बीस ठो लड़के पैदा कर लिए हैं, अब बीस लड़का पैदा किए हैं तो बीस गड्डी पालक चाहिए। अब बीस गड्डी पालक चाहिए तो क्या होगा भाई, पेड़ पौधा कटेगा कि नहीं, तो एक्स्ट्रा एक्सप्लॉयटेशन होगा। पहले एक बोरा चावल में काम चल जाता था, अब बीस ठो लड़का मिलके पच्चीस बोरा चावल खा ले रहा है। तो भैया इसे ना काम होगा। पांच बार लड़का खाना खाता है, एक बार खाएगा नहीं, एक बार खाएगा कहेगा मम्मी फिर भूख लगी है, मम्मी कूचती भी हैं इसे लड़कों को, है ना, हम गिरा गिरा लोटा लोटा के मारे जाते हैं। चलिए, तो extra exploitation is the correct answer, ठीक है। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया था? सोलह सितंबर, इक्कीस अप्रैल, पांच जून या बाईस अप्रैल। खटाखट लप लप जवाब आना चाहिए, जल्दी से बताइए। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया था? सोलह सितंबर, इक्कीस अप्रैल, पांच जून या बाईस अप्रैल। फटाफट जवाब दीजिए भाई, क्या जवाब हो जाएगा? और ओजोन डिप्लीशन के लिए एक प्रोटोकॉल भी बनाया गया है, कौन सा प्रोटोकॉल ये भी बताना है आपको। एक प्रोटोकॉल है ओजोन के लिए जो बनाया गया, ओजोन परत के संरक्षण के लिए, संरक्षण के लिए एक प्रोटोकॉल बनाया गया था, उसका भी नाम आपको बताना है गाइज। चलिए सही जवाब हो जाएगा सोलह सितंबर, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों है आपका, बिल्कुल सही जवाब आप लोग दे रहे हैं, जो बहुत सारे लोग जवाब दे रहे हैं। कुमार अस्ति, कुमारी अस्तिका, रुचि, नेहा, आयुषी, शशि, रिशु जी, चांदनी विश्वकर्मा, नेहा राज, संध्या कुमारी, सबका जवाब सही आ रहा है, बिल्कुल सोलह सितंबर is the correct answer, ठीक है।
मैंने आपको पूछा कि एक ओजोन संरक्षण के लिए एक प्रोटोकॉल बनाया गया, वो कौन सा है? अक्सर लड़के यहाँ पे कंफ्यूज रहते हैं कि क्योटो होगा कि मॉन्ट्रियल होगा, बताइए। मैंने ऑप्शन भी दे दिया आपको, कौन सा प्रोटोकॉल होगा? तो बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। क्या होगा? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बाबू बनाया गया था, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दोस्तों बनाया गया था किसके लिए? 1987 के आसपास ये बनाया था ओजोन डिप्लीशन से निपटने के लिए। सबसे ज्यादा कौन सी गैसें हैं? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के तहत कहा गया कि सीएफसी के एमिशन पर रोक लगाई है। क्यों? क्योंकि एक क्लोरीन का मॉलिक्यूल मिलियंस ऑफ ओजोन को खत्म करता है, याद रखना। एक क्लोरीन का मॉलिक्यूल मिलियंस ऑफ ओजोन को खत्म कर देता है। Can you imagine it? तो बहुत ही खतरनाक कंडीशन। इसीलिए 22 अप्रैल जैव विविधता दिवस, 5 जून सबको पता है। 5 जून क्या होता है? तो 5 जून एक तरीके से क्या होता है, वो पर्यावरण दिवस, ठीक है। 22 अप्रैल नहीं, 22 मई होता है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ठीक है। मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाली संयोजी ऊतक कौन सी होती है? मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ने वाली संयोजी ऊतक कौन है? उपास्थि, तंत्रिका, स्नायु या कंडरा? जल्दी से जवाब दीजिए फटाफट भाई, देखते हैं किसका जवाब सही आता है फटाफट। मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाली का क्या नाम है, ये जवाब आपको देना है। चलिए आ गया जवाब। <coughs> क्वेश्चन है मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाले संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक तो दे ही दिया है, संयोजी ऊतक का मतलब है कनेक्टिव टिश्यू। किसका जवाब आया? गुमनाम जिंदगी उड़ा दें। अच्छा, राजू सिंह, चांदनी विश्वकर्मा, सकीना कुमारी पासवान, नेहा, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आइए देखते हैं। तो देखो इसमें से संयोजी ऊतक एक ये है, एक ये है, एक ये है, बस। ये तो न्यूरल टिश्यू है, तंत्रिका है, तो यहाँ बी तो बिल्कुल नहीं होगा, है ना। तो सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? देखो कई गया कार्टिलेज, उपास्थि मतलब कार्टिलेज, तो कार्टिलेज का बेसिक काम होता है अंगों का निर्माण और हड्डियों को प्रोटेक्शन देना, अंगों का निर्माण और हड्डियों को प्रोटेक्शन देना। स्नायु को बोलते हैं बाबू लिगामेंट। इसका मतलब क्या होता है? लिगामेंट। लिगामेंट ही तो वह है दोस्तों जो हड्डी को हड्डी से जोड़ता है। लेकिन यहाँ पूछा मांसपेशियों को हड्डियों से, तो कंडरा को बोलते हैं टेंडन। ये क्या है बाबू? तो यह है गुरु टेंडन। तो टेंडन ही दोस्तों बोन टू मसल्स को जोड़ने का काम करता है। Guys come on, next question.
जोड़ों में कौन सा युग्म सही है? मतलब सब गलत हैं, इसमें से एक सही है वही बताना है। पहला है टिटनेस बीसीजी दिया है, TB ATS, malaria chloroquine, scurvy thiamine. बताइए फटाफट कौन सा एक सही है, बाकी सब गलत है, बाकी भी बताया जाएगा आपको। पहले जवाब दीजिए। सोनू सिंह, रुचि यादव, रोहित गिरी, बहुत बढ़िया, आयुषी खुमनाम, बहुत बढ़िया बेटा, जल्दी जल्दी बताइए फटाफट। देखो टिटनेस, टिटनेस कैसे होता है? बैक्टीरियल डिजीज है कि नहीं? Tetanus, tetanus is a bacterial disease, tetanus is a bacterial disease guys, okay ठीक है सर। टिटनेस एक बैक्टीरियल डिजीज है। किससे होता है? जंग लगे लोहे में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, तो उससे होता है दोस्तों टिटनेस, ठीक है। टिटनेस में एटीएस लगवाते हो कि बीसीजी लगवाते हो भाई? एंटी टिटेनस सीरम एटीएस का इंजेक्शन बहत्तर घंटे के भीतर ले लेंगे तो तीन महीने सुरक्षा करेगा। इंजेक्शन कुचवा लिए एक बार तो तीन महीने तक अगर मुर्चा वाला लोहा, जंग लगा लोहा लगता है तो आपको लगवाना नहीं है तीन महीने। वैसे भी लोहा गुरु लगे चाहे ना लगे, आपको लगवा लेना चाहिए क्या? टिटनेस का इंजेक्शन साल में दो बार, मतलब हर छः महीना में एक बार इंजेक्शन जो है वो आपको लगवाना चाहिए। किसका? टिटनेस का। क्लियर है? तो टीबी का बीसीजी होता है बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन, मलेरिया का क्लोरोक्विन, ये बिल्कुल सही है गाइस। मलेरिया प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है, मादा मच्छर के काटने से होता है, फीमेल एनोफिलीज। स्कर्वी गलत है, स्कर्वी होता है विटामिन सी। थायमिन से होता है बेरी बेरी, विटामिन बी वन है ना थायमिन जी, इससे बेरी बेरी ना होता है। क्लियर गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन, सही जवाब तो ऑप्शन सी मलेरिया वाला एकदम परफेक्टली मैच्ड है। क्लियर है? नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है? इनमें से कौन सी प्रोकैरियोटिक कोशिका है जिसमें कोशिका भित्ति दोस्तों क्या है, एब्सेंट है, ये आपको बताना है। पहला है नील हरित शैवाल, प्लूरोनिमोनिया समझिए, माइकोप्लाज्मा या जीवाणु। जल्दी बताइए इसमें से कोशिका भित्ति किसमें नहीं पाई जाती है, यह जवाब आपको देना है। ब्लू ग्रीन एल्गी है, प्लूरोनिमोनिया समजीव है, माइकोप्लाज्मा है या जीवाणु है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हाँ ऑप्शन जो बी और सी है ये थोड़े कंफ्यूजिंग दे दिए गए हैं, कोई बात नहीं, फिलहाल आपको जवाब देना ही है। कौन कौन जवाब दिया भाई? सोनू, अखिल, सानू, भी आती थी हमें नहीं आती। अच्छा चलिए आइए देखते हैं। तो देखिए सही जवाब होगा इसमें से, देखिए जीवाणु में तो पाई जाती है कोशिका भित्ति और इससे बनी होती है पेप्टिडोग्लाइकन से। मैंने आपको शायद कल कराया भी था इससे एक दिन पहले वाले, पेप्टिडोग्लाइकन। इंग्लिश ज़्यादा सही रहता है यार, हिंदी बहुत गड़बड़ चीज़ है। तो पेप्टिडोग्लाइकन से बनी होती है जीवाणु की कोशिका भित्ति, इसमें तो पाया जाता है। नीला शैवाल में भी एक तरीके से प्रेजेंट होता है। सही जवाब है दोस्तों माइकोप्लाज्मा, क्योंकि माइकोप्लाज्मा में सिर्फ और सिर्फ प्रोटोप्लाज्म होता है। अब देखो माइकोप्लाज्मा का दूसरा नाम प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म है, वो भी दे दिया। फिलहाल आपको जवाब क्या लगाना है, माइकोप्लाज्मा। इस बात को ध्यान रखिएगा कि सबसे छोटी सेल भी है और इसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती।
मनुष्यों में एनीमिया का मुख्य कारण क्या है? लोहा की कमी, विटामिन डी की कमी, ई की कमी या के की कमी? बताओ फटाफट बताओ। कह रहा है एनीमिया का मुख्य कारण दोस्तों क्या है, यह जवाब आपको देना है। फटाफट जवाब दीजिए भाई, देखते हैं कितने लोगों का जवाब सही आता है। कम ऑन गाइस, फटाफट जवाब दीजिए। ऑप्शन चार है लोहे की कमी, डी की कमी, ई की कमी, के की कमी। जल्दी से बताइए जवाब। एनीमिया का मुख्य कारण क्या है? तो सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा बताइए। एनीमिया बहुत सारी चीजों की कमी से होती है। एक तो भैया आयरन कम हो जाए, देखो एनीमिया मतलब समझो ब्लड की कमी, एनीमिया मतलब सीधा सा होता है ब्लड की कमी, ठीक है। अब जरा बताओ ब्लड में सबसे ज्यादा कौन सी सेल होती है? आरबीसी होती है। तो ब्लड कम होगा तो सबसे ज्यादा कौन सी सेल कम होगी? तो आरबीसी कम होगी। आरबीसी में एक प्रोटीन होती है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन में हीम मतलब आयरन भी होता है। इसका मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि आयरन की कमी से एनीमिया नामक रोग होता है। क्लियर है? तो क्वेश्चन कोरिलेटेड है, जुड़े हुए हैं। डी की कमी से रिकेट्स होता है बच्चों में, ऑस्टियोमलेशिया होता है वयस्कों में, ई की कमी से होता है इनफर्टिलिटी। बाबू इनफर्टिलिटी मतलब एक तरीके से जनन क्षमता में कमजोरी। के की कमी से ब्लड क्लॉट में समस्या आ जाती है या ब्लड क्लॉट में डिले हो जाता है। क्लियर है guys? Come on next question. तो सही सही जवाब लगा दिया ना, हाँ लोहे की कमी। चलो निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य रूप से मानव गुर्दे का कार्य नहीं है? रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण, रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण, यूरिया को छान कर बाहर करना या हार्मोनों का स्रावण करना। इनमें से कह रहा किडनी का एक फंक्शन नहीं है, वह कौन सा है? अच्छा क्वेश्चन, इजी है, एक बार करा भी होगा आप सबने। जल्दी से बताइए गाइज, इनमें से कौन सा एक काम किडनी का काम नहीं है, यह जवाब पूछा जा रहा है। एक एक पढ़िए। पहला क्या है? रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण। क्या ये किडनी का काम नहीं है? किडनी तो फिल्ट्रेशन का काम करेगा, कितना वाटर को अवशोषित करके कितने वाटर को एब्जॉर्ब फिल्टर करके बाहर निकालना है, किडनी का काम है। तो पहला है। दूसरा कह रहा है रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण। क्या ग्लूकोज को कंट्रोल करना किडनी का काम है बाबू? जल्दी से बता दो। तो ग्लूकोज तो कंट्रोल करता है कौन? इंसुलिन। और इंसुलिन निकलता है कहां से बाबू? पैंक्रियाज से, अग्नाशय से निकलता है, ठीक है ना। तो ये किसका काम है बाबू? तो ये काम है इंसुलिन हार्मोन का। किसका काम है? इंसुलिन हार्मोन का। सर किसका काम है सर? इंसुलिन का। सही जवाब ऑप्शन बी। बाकी यूरिया को भी कंट्रोल करेगा किडनी, और हार्मोन जैसे रेनिन वगैरह हार्मोन जो होता है एंजियोटेंसिनो को एंजियोटेंसिनोजन में बदलता है, वो काम भी किडनी का ही होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, रक्त में हानिकारक पदार्थों को विषमुक्त करने के लिए कौन सा अंग जिम्मेवार है, जल्दी से बताओ। रक्त में हानिकारक पदार्थों को विषमुक्त का मतलब डिटॉक्स करने के लिए, हानिकारक या खतरनाक चीजों को बाहर निकालने का काम कौन करेगा, यह जवाब देना है दोस्तों। यकृत है, किडनी है, अग्नाशय है या हृदय है? बहुत बार क्लास में मैंने ये क्वेश्चन कराया है आपको। होगा तो ये धोखा ही होगा, धोखा भी मैं तुमको दूंगा, समझे रहो, तब तुमको मजा आएगा। जल्दी से बताइए भैया। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जैसे गांव में चाची लोग काकी लोग सल्फास खा लेती हैं कभी कभी, चाचा अपना पी के पड़े हैं, पार्टी करके आ रहे हैं साइकिल लेके, गिरे जा रहे हैं नहर वहर में, इधर उधर रोड के किनारे गिरे रहते हैं काका लोग। तो काकी परेशान थी, काकी खाली सल्फास की गोली चाट तो रखी थी गेहूं धरने के लिए, चाची निपटा दी। अब चाची, अगर चाची का लीवर सही है तो सल्फास खाने से कभी काकी मरेंगी नहीं। क्यों? क्योंकि लीवर एक्टिव हो जाएगा भाई। सल्फास खाने से, जहर पीने से हमेशा उल्टी क्यों होती है? देखो कोई भी जहर आप पी के नहीं देखना है कि गुरु पी ही लेते हैं। जैसे मान लीजिए रात में अपना लड़ाई वड़ाई आपका हो गया है, आ, है ना, तो आपने कहा कि मैं भैया ऑल आउट पी लूँगा, मैं अपनी जान दे दूंगा। ऑल आउट पीने से आप मरेंगे नहीं यदि आपका लीवर सही है। क्यों? जैसे ऑल आउट पियोगे सनसनाते हुए उल्टी होगी। क्यों? लीवर तुरंत सक्रिय हो जाता है, बोला अरे ऑल आउट कहाँ से आ गया, तो बाहर की चीज़ है, इसको बाहर निकालो, जल्दी यहाँ से हटो। तो कहने का मतलब तुरंत उल्टी करेगा आदमी और एक दो बार उल्टी हुआ सारा ऑल आउट या सल्फास बाहर हो जाएगा। तो काकी लोग सल्फास खा के परेशान कर सकती हैं काका को, लेकिन मरेंगी नहीं। लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा, नोट में हाईलाइट करके, यदि लीवर सही है तभी ये रिस्क लेना है, यदि लीवर गड़बड़ है तो ज़्यादा देर तक जहर देखने से भी आपकी मौत हो सकती है, ध्यान रखिएगा। तो कहने का मतलब यकृत जो है ये डिटॉक्सिफिकेशन का ऑर्गन है, ये करता है डिटॉक्सिफिकेशन। तो सर हमारे हम ऑल आउट तो पीते नहीं डेली, सल्फास वल्फास तो खाते नहीं डेली, तो क्या ये डिटॉक्स करेगा भैया? प्रोटीन तो लेते हैं ना, ज़्यादा प्रोटीन भी सेहत के लिए हानिकारक है। देखिए जो जिम वाले लड़के होते हैं बहुत प्रोटीन लेते हैं, और अक्सर जो स्टेरॉयड प्रोटीन बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, जिनको बहुत ज़्यादा वेट लिफ्टिंग करनी है, उनके शरीर से देखिए एक बैड स्मेल हमेशा आएगी। क्यों? अमोनिया की बदबू है। प्रोटीन ज़्यादा खाएंगे अमोनिया बनेगा, और अमोनिया आपकी सेहत के लिए हानिकारक है, लीवर, पैंक्रियाज, हार्ट, इन सब के लिए हानिकारक है। तो लीवर क्या करता है, आपके अमोनिया को यूरिया में बदलता है और यूरिया को किडनी को सौंप देता है, किडनी बाहर निकाल देता है। अगर पूछा जाए यूरिया का फॉर्मेशन कहाँ होता है, तो हमेशा ध्यान रखना यूरिया का फॉर्मेशन होगा लीवर में, लेकिन निकालेगा कौन? तो किडनी। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइज, निम्नलिखित में से किस रोग को काली मौत की संज्ञा दी गई? प्लेग, सिफिलिस, अतिसार या मलेरिया? इजी क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए किसे काली मौत कहते हैं। Wow, just looking like wow.
फटाफट बता दीजिए। काली मौत, ब्लैक डेथ, वेरी गुड, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए भाई, वेरी गुड, कमान देखते हैं। आइए देखिए काली मौत हिटलर के जमाने में, चलो मैं बता दे रहा हूँ, हिटलर के जमाने में रोग बहुत होता था। कौन कौन जवाब दिया भाई? उत्तम, नेहा, प्रियंका, आरू, आस्तिक, नीरज, कुंचल, बहुत सारे लोग जवाब दे रहे हैं। देखिए तो हिटलर के ज़माने में बीमारी बहुत होती थी, आजकल ये बीमारी कम रिपोर्ट हो रही है। तो हिटलर के ज़माने में प्लेग बहुत फैलता था। तो प्लेग एक बैक्टीरियल डिजीज है, एक बैक्टीरिया जिसका नाम पास्चुरेला पेस्टिस या यर्सिनिया पेस्टिस, इसी बैक्टीरिया से होता है। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, ये बैक्टीरिया पाया किसके अंदर जाता है? तो पिस्सू के अंदर पाया था। पिस्सू एक प्रकार का बग है जिसे खटमल होता है, वो इसे पिस्सू है। लेकिन ये पिस्सू किसके अंदर होता है? चूहे के अंदर। तो जहां जहां चूहा मुष्टि जाएगा वहां वहां पिस्सू जाएगा, और जहां जहां मुष्टि जाएगी वहां वहां ये रोग फैलेगा। मुष्टि नहीं जानते, मुष्टि मतलब चूहा होता है, ठीक, गणेश जी की सवारी है। तो कहने का मतलब चूहा से यह फैलने वाली बीमारी है, क्योंकि चूहे के ऊपर होता है पिस्सू और पिस्सू के अंदर होता है इसका बैक्टीरिया। तो जहां जहां चूहा गया वहां वहां ये रोग फैलेगा। इसको काली मौत क्यों कहते हैं? तो इसमें ब्लड की बहुत तेज़ी से कमी होती है, लंग्स पर अटैक करता है, श्वास भी प्रॉपर नहीं आती है और स्किन ब्लैक होनी शुरू हो जाती है, इस वजह से काली मौत भी कहते हैं। सिफिलिस एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, याद रखना। ट्रेपोनिमा पैलिडम, ट्रेपोनिमा ट्रेपोनिमा पैलिडम नामक बैक्टीरिया से यह रोग होता है दोस्तों। ट्रेपोनिमा पैलिडम नामक बैक्टीरिया से रोग होता है। सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है। अतिसार या डायरिया रोटा वायरस से भी होता है, प्रोटोजोन डिजीज भी है। मलेरिया प्रोटोजोन डिजीज है, मच्छर काटने से होता है। ठीक है guys, then come on next question guys, come on. निम्न में से कौन सा रोग जीवाणु के द्वारा होता है? पोलियो, हीमोफीलिया, टाइफाइड या फाइलेरिया। ये रोग मैंने आपको बहुत बार वही क्वेश्चन बताया है। जीवाणु से होने वाली बीमारी, विषाणु से होने वाली बीमारी, आप ट्रिक अगर याद रखेंगे तो आपका जवाब हो सकता है। हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं मोए मोए हो गया है। अच्छा जी, फटाफट जवाब दीजिए। इनमें से कौन सा रोग जीवाणु की तरह होता है? पहला देखिए polio. Polio it's a viral disease, PMV polio myelitis virus, दूषित मल भोजन से आपके अंदर प्रवेश करता है। वैसे भारत इस समय पोलियो फ्री है, वायरल डिजीज है। हीमोफीलिया आनुवंशिक बीमारी है, माता पिता से बच्चे में आता है, लड़कियों को नहीं होता है, लड़कों को ज्यादा होता है क्योंकि एक्स क्रोमोसोम पर प्रभाव डालता है। तो यह एक आनुवंशिक बीमारी है, या आप इसको जेनेटिक डिजीज भी लिख सकते हैं।
Typhoid it's a bacterial disease, Salmonella typhi नामक बैक्टीरिया से होता है। फाइलेरिया एक नीमेटोडा से होने वाली बीमारी है। किससे होता है? एक नीमेटोडा से होने वाली बीमारी है जिसका नाम है बाबू वुचेरिया बैंक्रॉफ्टाई। क्या नाम है? तो वुचेरिया बैंक्रॉफ्टाई। ये भी होता है मच्छर के काटने से, लेकिन मच्छर कौन सा होता है? तो क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है क्या? इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, खोपड़ी की हड्डी में कौन सी हड्डी स्वतंत्रता पूर्वक गति करती है? मैलियस, नेजल, मैक्सिला या मैंडिबल? थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको, जवाब जो है वो मिल जाएगा। तो खोपड़ी में देखिए, खोपड़ी में सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कितनी हड्डी होती है। तो खोपड़ी में होती है दोस्तों कितनी हड्डियां? तो उनतीस हड्डियां होती हैं दोस्तों। कितनी हड्डियां होती हैं खोपड़ी में? उनतीस हड्डियां होती हैं। और इस उनतीस हड्डी में मस्तिष्क की हड्डी आ गई, चेहरे की हड्डी आ गई और कान की हड्डी आ गई। लेकिन ध्यान रखना मेरे भाइयों और बहनों, जो निचला जबड़ा है यही खोपड़ी में कैसा है जो मूव कर सकता है। देख लो, और कुछ घुमा सकते हो खोपड़ी में? क्या मूवमेंट करा सकते हो? नहीं, निचला जबड़ा छोड़ के। तो निचला जबड़ा, तो निचला जबड़ा जो होता है इसको हम लोअर जॉ भी कहते हैं अंग्रेजी में, ठीक है, लोअर जॉ। लेकिन यहाँ की हड्डी क्या कहलाती है? तो दोस्तों इसकी हड्डी कहलाती है मैंडिबल। क्या कहलेंगे बाबू? तो मैंडिबल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मैंडिबल, ठीक है। मैक्सिला अपर जॉ को बोलते हैं, नेजल नाक वाली हड्डी, मैलियस कान में पाई जाती है। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ध्यान से पढ़िए। एलर्जी संक्रमण के विरुद्ध कार्य करने वाली श्वेत रुधिर कोशिका कौन सी? न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, मोनोसाइट या लिम्फोसाइट? जल्दी से जवाब देना है। संक्रमण के विरुद्ध कार्य करने वाली डब्ल्यूबीसी कौन सी है, यह आपको जवाब देना है। फटाफट जवाब दीजिए भाई, तो मैं पानी पी लूं फटाफट। आप लोग जल्दी से जवाब देंगे। संक्रमण के विरुद्ध कार्य करने वाली डब्ल्यूबीसी का नाम क्या है?
एलर्जी संक्रमण के विरुद्ध कार्य करने वाले डब्ल्यूबीसी कौन सी है? तो देखिए डब्ल्यूबीसी के बारे में दोस्तों ध्यान रखना, इओसिनोफिल्स, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट और न्यूट्रोफिल। वैसे तो बेसोफिल्स आंसर होना चाहिए। चार प्रकार के, सॉरी पांच प्रकार के आपके डब्ल्यूबीसी होते हैं ना, इओसिनोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। स्पेशली एंटीबॉडीज लिम्फोसाइट बनाएंगी, मोनोसाइट सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी, न्यूट्रोफिल सबसे ज्यादा पाई जाने वाली डब्ल्यूबीसी और सबसे कम पाई जाने वाली बेसोफिल्स होती है। बेसोफिल्स एलर्जी के खिलाफ सबसे अच्छा कार्य करती हैं क्योंकि ये हिस्टामिन का स्रावित करती हैं या हिस्टामिन बनाती है, और हिस्टामिन जो है ये दोस्तों एक तरीके से एलर्जी के विरुद्ध कार्य करता है, ये संकेत देने का भी कार्य करता है। लेकिन जब हिस्टामिन तब बनेगा जब बेसोफिल, बेसोफिल ऑप्शन नहीं दिया तो बेसोफिल जब ऑप्शन नहीं दिया तो आंसर लगाएंगे आप इओसिनोफिल्स। जब बेसोफिल्स ना रहे तब ऑप्शन आप लगाएंगे इओसिनोफिल्स। क्लियर है? बताइए कोई दिक्कत? अगर बेसोफिल होता तो फटाफट आप लोग जवाब देंगे क्या? बेसोफिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव रक्त समूह में कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही रक्त समूह है? ओ है, ए है, ए बी है या दोस्तों बी है? जल्दी से जवाब दीजिए फटाफट। तो ब्लड ग्रुप का एक चार्ट बना लो, चार प्रकार के ब्लड ग्रुप होते हैं, ए बी, ए बी और ओ। देखिए हमारे ब्लड ग्रुप में एंटीजन और एंटीबॉडी भी पाए जाते हैं। हमारे हर एक ब्लड ग्रुप में एक एंटीजन एंटीबॉडी प्रेजेंट होता है, लेकिन आपको देखना है क्या है एंटीजन और एंटीबॉडी। जब किसी इस धरती पे बहुत सारे जंतु हैं, सबके पास ब्लड भी है ऑलमोस्ट, लेकिन किसी के ब्लड में ना तो दोस्तों एंटीजन है और ना ही एंटीबॉडी है। तो हमारे ही ब्लड में एंटीजन और एंटीबॉडी क्यों पाया जाता है? सबसे पहला जवाब क्वेश्चन ये है। तो देखिए हम सबसे डेवलप जंतु हैं, हमारे अंदर एंटीजन एंटीबॉडी इसलिए पाया जाता है क्योंकि हमारा एक प्रॉपर ब्लड लाइन है कि हमारा ब्लड ग्रुप अगर ए है, माता का भी ए है, तो बच्चे का या तो ए होगा या तो ओ होगा, बी और ए भी हुआ तो या तो उनका बच्चा नहीं या तो उनके मदर मदर फादर नहीं है। तो कहने का मतलब सीधा सा है दोस्तों कि मान लीजिए कल्लू नाम का कोई लड़का है, उसको दो दंपत्ति आपस में लड़ाई करूँ, करा हमारा लड़का, वो करा हमारा लड़का, कल्लू बड़ा कंफ्यूज है, कल्लू कह रहा हमको दे और चॉकलेट पाँच रुपया वाली, हम खाते हुए बैठे तुम लोग अपना निपटारा करते रहो। तो कहने का मतलब है कि ब्लड ग्रुप बहुत अच्छी चीज़ है, होना चाहिए। हम रेस्ट्रिक्शंस हमारे आज समाज में बहुत सारे ब्लड ग्रुप को लेके हैं कि ये इनको नहीं दे सकते, इनको दे सकते हैं, इनसे ले सकते हैं, इनको नहीं ले सकते हैं। तो इसी एंटीजन एंटीबॉडी के कारण ही दोनों प्रोटीन है। ये इसलिए पाई जाती है जिससे प्रत्येक व्यक्ति एक स्पेसिफिक बना रहे, विशिष्ट बना रहे। देखिए जो ब्लड ग्रुप होता है वही एंटीजन होता है, और किसी भी एक व्यक्ति में एंटीजन और एंटीबॉडी सेम नहीं हो सकती, ये भी ध्यान रखना। कल्लू नाम का कोई लड़का है तो उसका ब्लड ग्रुप मान लो ए है, तो जो ब्लड ग्रुप होता है वही एंटीजन है, तो ब्लड ग्रुप में एंटीजन उसकी क्या होगा, ए, लेकिन एंटीबॉडी जस्ट अपोजिट होनी चाहिए, नहीं तो जस्ट तुरंत कल्लू का ब्लड चिपक जाएगा अंदर, तो antibody opposite B. Blood group B, तो जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन बी, एंटीबॉडी जस्ट उल्टा ए। ए बी में ए बी है, बी भी है, दोनों एंटीजन होंगे, ए भी है बी भी है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है कोई एंटीबॉडी नहीं होती है। लेकिन ये कुछ लड़के डब्ल्यू बी सी से जोड़ देते हैं, सर तो फिर जिंदा कैसे है, एंटीबॉडी या नहीं? भैया डब्ल्यू बी सी कल्लू के अंदर है, ब्लड ग्रुप ए बी वाले व्यक्ति के अंदर भी डब्ल्यू बी सी होती है, वो एंटीबॉडी सबके अंदर होती है, नहीं तो रोग प्रतिरोधक क्षमता खत्म हो जाएगी। ये एंटीबॉडी इंडिविजुअल ब्लड के एंटीजन और एंटीबॉडी की बात हो रही है, ठीक है। जो ए बी का है उसका जस्ट उल्टा कर दीजिए ओ, तो जो ए बी में दोनों एंटीजन है ओ में दोनों एंटीजन नहीं है, ए बी में दोनों एंटीबॉडी नहीं है, ओ में दोनों प्रेजेंट है। अब याद रखना ए बी सबसे ले सकता है, ओ सबको दे सकता है। और ए बी में भी कौन पॉजिटिव या नेगेटिव, तो ए बी पॉजिटिव सर्वग्राही होता है, क्योंकि पॉजिटिव है ना, पॉजिटिव बनता है आर एच से, आर एच है तो पॉजिटिव, नहीं है तो नेगेटिव। और ओ नेगेटिव जो है ये होता है यूनिवर्सल डोनर, ये इसको बोलेंगे सर्वदाता, ये सबको दे सकता है, ले सकता है सिर्फ ओ से। पूछा है सर्वग्राही, तो सर्वग्राही कौन, ए बी, और ए बी में भी कौन, तो पॉजिटिव अगर पूछे तो पॉजिटिव नेगेटिव दोस्तों किस पर डिपेंडेंट है, तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोस्तों डिपेंडेंट होता है आर एच फैक्टर पर। आर एच है तो पॉजिटिव, नहीं है तो नेगेटिव। क्लियर है गाइज? चलते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन पर। इनमें से मानव शरीर के रक्तचाप को कौन नियंत्रित करेगा, थायराइड, एड्रीनल, अग्नाशय या कार्पस ल्यूटियम? जल्दी से जवाब दीजिए, देखते हैं कौन सही जवाब देगा। मानव शरीर में रक्तचाप को, ब्लड प्रेशर को कौन कंट्रोल करता है? ध्यान से देखिए, <clears throat> थायराइड, एड्रीनल, <clears throat> अग्नाशय या कार्पस ल्यूटियम, बताइए। तो देखिए दोस्तों, अगर इसमें सही जवाब आप पूछेंगे तो देखिए ब्लड प्रेशर एक अनैच्छिक क्रिया है दोस्तों। क्या है ब्लड प्रेशर दोस्तों? एक क्या है, अनैच्छिक क्रिया है। और अनैच्छिक क्रिया कंट्रोल तो हमारे दोस्तों ब्रेन से होती है, और ब्रेन में भी कहा तो मेडुला ऑब्लंगेटा से। तो अगर ये दिया होता क्या ब्रेन, तो मेडुला ऑब्लंगेटा पश्चिम मस्तिष्क का भाग है, यही दोस्तों कंट्रोल करता है किसको, अनैच्छिक क्रियाओं को, ठीक है। सही जवाब है मेडुला ऑब्लंगेटा, नहीं है ऑप्शन में तब क्या लगाओगे, एड्रीनल। क्यों एड्रीनल क्यों लगाओगे? क्योंकि एड्रीनल ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है गाइज जिसका नाम है एड्रीनलिन हार्मोन, और यह एड्रीनलिन लड़ो या उड़ो हार्मोन होता है। जब ये निकलेगा तो आप एकदम एक्साइटेड होंगे, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, हार्ट बीट बढ़ जाएगी, आंखों की पुतलियां बढ़ जाएंगी, बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाएगा, हर एक चीज बढ़ जाता है जब एड्रीनलिन आता है तब। क्लियर? तो एड्रीनलिन हार्मोन जब निकलेगा तो आपका ब्लड प्रेशर बहुत तेजी से बढ़ेगा और वह तब तक कंट्रोल नहीं होगा जब तक नॉर एड्रीनलिन हार्मोन ना आए। तो कहने का मतलब है सही जवाब आप क्या लगा देंगे, एड्रीनल ग्लैंड।
ठीक है। कार्पस ल्यूटियम क्या होता है? तो ये अंडाशय में पाई जाने वाली संरचना है और महिलाओं का सेक्स हार्मोन यहीं से निकलता है, तो फीमेल सेक्स हार्मोन यहीं से निकलेगा। क्लियर है? फीमेल सेक्स हार्मोन यहां से निकलता है गाइस। क्लियर है ना? क्लियर है? चलिए, अच्छा एक इंफॉर्मेशन आप सबके लिए लेके आया हूं मैं। कुछ लड़के पूछते रहते हैं सर क्या, तो पहली बात तो होली आने वाली है भैया, और आप सबको होली की अभी से ही हार्दिक शुभकामनाएं। एकदम मन भर के होली खेलना है। देखिए त्यौहार व्योहार को एकदम मनाते रहिए, पढ़ाई करते रहना है, त्यौहार व्योहार जिंदगी में जो आ रहे हैं उसको एकदम चपुआ मनाते रहिए एकदम मजे से। तो देखिए होली हंगामा उत्कर्ष लेकर आया है। होली हंगामा 21 से 28 मार्च तक के सारे कोर्सेज पर अप टू 90%। ई मत समझ लेना कि सब पे 90% है, अप टू 90% है। जैसे आप लोग जाते हैं ना तो अप टू 90% होता है, किसी में 60% कोर्स में छूट है, किसी में 80% है, किसी में 90 भी है। तो उत्कर्ष क्लासेस में जो लड़के कहते हैं सर हम तो छूट वाला चीज़ ले ही नहीं पाए, तो भैया उत्कर्ष ऐप की बुकशाला में Printed Notes Books पर भारी डिस्काउंट है। इसके अलावा यदि आपने उत्कर्ष एप्लीकेशन अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप जाइए प्ले स्टोर पर और उत्कर्ष का एप्लीकेशन बाबू डाउनलोड करिए पहले, और जब उत्कर्ष एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे तो आपको कोर्सेज पर जो डिस्काउंट मिलेगा आप उसको उठा सकते हैं। तो अपने दोस्तों को आप इसका मज़ा दे सकते हैं, अपने दोस्तों को गिफ्ट दे सकते हैं। गुजिया ना दे के उत्कर्ष एप्लीकेशन से तो कोर्स बाई करके दे दो, लो सुपर टेट पढ़ो सनसनाते हुए, रेडियो ऑपरेटर की तैयारी करो, एसएससी की तैयारी करो। गुजिया खाएंगे पेट खराब होगा, पढ़ेंगे तो जीवन बनेगा, बाद में समझेंगे नहीं वैसे गुजिया खाना है, ध्यान रखना। अच्छा, एक तो होली हंगामा में हो गया डिस्काउंट 90% तक का, इसके अलावा एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी गुरु मिल रही है, 3 महीने तक एक्सटेंड करके आप वीडियो भी देख सकते हैं। अब क्या चाहिए, दोस्त भी पढ़ रहे हैं तुम भी पढ़ रहे हो। तो उत्कर्ष एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और इसका फायदा भी है, ठीक है। और होली की आप सबको दोस्तों बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर से मुलाकात करेंगे कुछ अच्छे क्वेश्चंस के साथ, और वीडियो को लाइक और शेयर करिए, और जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy Holi to all of you, जय हिंद दोस्तों।